जहाँ बीमारियों से लड़ने की बात हो और इम्यूनिटी पावर बढ़ाने की बात हो तो सबसे पहले juice का नाम आता है दोस्तों। तो चलिए आज हम स्पेशल संतरे का juice लेकर आए हैं जो आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो इस तरीके से हमने दो संतरे ले लिए हैं। एक तो यहाँ पर छील के रखा था लेकिन मेरे बच्चे ने खाया नहीं, और दूसरा वाला हम इसको छील कर दिखाते हैं दोस्तों आपको। तो इस तरीके से हमें इसको छील लेना है। दोस्तों आपके संतरे अगर खट्टे हैं तो वो मत लीजिएगा, जितना हो सके मीठे संतरे का इस्तेमाल कीजिएगा। चलिए इसके छिलके हमने निकाल दिए हैं और चाकू की सहायता से इस तरीके से हमें बीच से कट कर लेना है दोनों तरफ। ये देखिए, जैसे हम नींबू कट करते हैं ना, बस वैसे ही। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। जी हाँ दोस्तों, ऐसे ही नए नए वीडियोस आपके लिए मिलते रहेंगे आपको इस चैनल पर। तो इसके सीड्स सारे हमें निकाल देने हैं। आप देख सकते हैं इस तरीके से आसानी से इसके बीज निकल जाएंगे और इसकी जो फांके हैं वो हमें अलग-अलग कर लेनी है इस तरीके से, ताकि हमें पीसने में आसानी हो। जी हाँ, अभी यहाँ पर ले लेते हैं ग्राइंडर का जार और इसके अंदर हम संतरा डाल देते हैं। दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मैं चीनी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ बिल्कुल भी, और आधा कप इसके अंदर पानी डाल दिया है। संतरे मेरे अच्छे मीठे हैं और चीनी वैसे भी हमारी हेल्थ के लिए ज़्यादा अच्छी नहीं होती है, तो जितना हो सके नेचुरल juice पीजिएगा तो वो हमारे हेल्थ के लिए अच्छा होगा और पॉजिटिव इफ़ेक्ट डालेगा। तो चलिए इसको हमने पीस लिया है। अब यहाँ पर कोई भी एक बर्तन ले लेते हैं और उसके ऊपर हम रख देते हैं छलनी। जी हाँ, और थोड़ा-थोड़ा करते हुए juice को छान लेना है हमें। तो एक चम्मच की सहायता से हमें इसको चलाते हुए इसका जो गूदा है वो हमें अलग कर लेना है और इस तरीके से हमें इसका juice है वो अलग कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कितना आसानी से और बहुत ही स्वादिष्ट हमारा juice बनकर तैयार हो जाएगा। चलिए juice हमने सारा निकाल दिया है और इसका गूदा भी हमने अलग कर लिया है इस तरीके से। अब यहाँ पर ले लेते हैं ग्लास और इसके अंदर हम डालेंगे काला नमक। जी हाँ दोस्तों, अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप इसमें चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है, नेचुरल juice बनाया है। तो काला नमक डाल दिया है मैंने यहाँ पर अच्छे से टेस्ट के लिए, और ग्लास के अंदर हम juice को डाल देते हैं दोस्तों, और एक स्ट्रॉ की मदद से इसको सर्व कीजिएगा दोस्तों। आप देख सकते हैं juice हमारा बनकर रेडी हो चुका है। आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और juice हमें हरदम पीना ही चाहिए, डेली आप juice का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, बहुत ही अच्छा रहता है हेल्थ के लिए।